नमस्कार दोस्तों, मैं स्वप्निल। आज 31 अक्टूबर 2022 बात करेंगे गुड़ और चीनी की समीक्षा के बारे में। बीते सप्ताह सरकार द्वारा नवंबर माह में कोई बड़ा त्योहार नहीं होने की वजह से अक्टूबर की तुलना में डेढ़ लाख मैट्रिक टन चीनी का कोटा कम छोड़ा गया, जिसके चलते पूरे सप्ताह मंदे के बाद सप्ताह के अंतिम दिन कुछ मीलों में चीनी मजबूत बोली गई। वहीं रेशरों पर गुड़ का दबाव बढ़ने से यहां सौ बटे दो सौ रुपए प्रति क्विंटल का और मंदा आ गया। आलोच्य सप्ताह खाद्य मंत्रालय द्वारा एक अधिसूचना में नवंबर माह के लिए खुले बाजार में बिक्री हेतु 408 चीनी मिलों के लिए चीनी का कोटा 22 लाख मैट्रिक टन छोड़ा गया है, जो गत वर्ष नवंबर 2021 की तुलना में 50,000 मैट्रिक टन कम है। पिछले नवंबर में बाईस दशमलव पाँच शून्य लाख मैट्रिक टन कोटा आया था। पिछले महीने यानी अक्टूबर 2022 के लिए चीनी का कोटा तेईस दशमलव पाँच शून्य लाख मीट्रिक टन त्योहारी मांग को देखते हुए छोड़ा गया था। अब इसमें काफी चीनी बिना बिके बची हुई है। नवंबर के महीने में कोई बड़े त्योहार नहीं होने की वजह से सरकार द्वारा चीनी का कोटा कम छोड़ा गया है। दिवाली, दशहरा सहित अन्य बड़े त्योहार बीत गए हैं। हालांकि यूपी फुल फ्लैश चीनी मिलें चलने में थोड़ा विलंब जरूर है, लेकिन अक्टूबर की चीनी अधिक बचने से गत वर्ष वर्तमान माह की तुलना में कोटा कम आया है, इसलिए आगे चीनी थोड़ी टेम्परेरी मजबूत हो सकती है। गौरतलब है कि दिवाली के बाद चीनी में मांग ठंडी पड़ जाने से यूपी के अधिकतर मिलों ने तीस बटा चालीस रुपए प्रति क्विंटल घटाकर चीनी का व्यापार किया, लेकिन अंतिम दिन कोटा कम आने से मंदे को फिर विराम लग गया। यूपी में मीडियम चीनी का डीओ तीन हजार चार सौ पचास रुपए, तीन हजार चार सौ साठ रुपए प्रति क्विंटल के बीच बिकने की खबर थी। महाराष्ट्र में भी 3415 और 3445 रुपए तक डीओ बनने की बात कही गई। नवंबर माह का कोटा कम आया, लेकिन अक्टूबर माह में चीनी अधिक बची है, जिससे ज्यादा बाजार नहीं बढ़ पाएगा। इधर मौसम साफ होने के बाद रेशरों पर गुड़ का उत्पादन बढ़ गया है तथा ऊंचे भाव देखकर गुड़ निर्माता हर भाव में बिकवाली में आ गए हैं, जिसमें साठ बटा सत्तर रुपए मुजफ्फरनगर मंडी में चालीस किलो पर गिरावट आ गई। यहां भी सौ बटा दो सौ रुपए गिरकर नई पैड़ी छत्तीस सौ बटा अड़तीस सौ रुपए तथा चाकू छत्तीस सौ बटा सैंतीस सौ रुपए प्रति क्विंटल रह गया। ढैया भी दो सौ रुपए गिरकर सैंतीस सौ बटा अड़तीस सौ रुपए के निम्न स्तर पर आ गया। इस बार गुड़ के ऊंचे भाव हैं तथा मौसम साफ होने से गुड़ का उत्पादन तेजी से बढ़ रहा है, जिससे इसमें चार सौ रुपए की और गिरावट लग रही है। दोस्तों, Ajayastromoneyguru देश का पहला एस्ट्रो फाइनेंशियल डिजिटल चैनल है जो बयालीस commodities और पांच मार्केट पर लगातार अपडेट विश्लेषण देता है। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। किसी भी अग्रिम विशेष रिपोर्ट के लिए आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। संपर्क करने के लिए नंबर आपकी स्क्रीन पर दिए हुए हैं।